नमस्कारम सुस्वागतम आप सभी का मेरा नाम है खेमिंदर और मैं आपके सामने यहाब राज चुका हूँ एक बार फिर से क्या करने के लिए भईया PGCL 2023 के लिए डिपलोमा ट्रेनी का आपका एग्जामिनेशन आपका होने वाला है पाच तारिक को उसके लिए most important MCQ practice sessions आप के लिए मैं है आपर करवा रहा हूँ ठीक है बेटा तो आज है 29 नवंबर कल है 30 नवंबर और परसो क्या है परसो है आपका मेराथन क्लास तो मेराथन की डीटेल्स ही मैं इस क्लास में आपको बताने वाला हूँ तो यह क्लास इसकी second last class रहेगी आज हमारी कल last class रहेगी क्य कर दो अपने दोस्तों में जादा से जादा मेराथन की टाइमिंग और क्या क्या चीज़ें आपकी होने वाली है वो सभी चीज़ें मैं बताऊंगा इसी session के अंतरगत ठीक है बटा गुड़ीवनिंग सोनल गुड़ीवनिंग राम किशोर जी सभी लोग आ जाईए जल्दी और आ जाएंगे फिर उसके बाद मैं मेराथन की डीटेल साब के साथ शेयर करता हूँ जो हमारी होने वाली है एक तारिक को ठीक है बटा मोस्त इंपोर्टेंट मैं MCQ प्रैक्टिस कॉश्चन हम लोग यहाँ पर करा रहे हैं आज है 31 दिन कल होगा 32 दिन और परसो होगी क्य पर मैराथन चलिए तो लेट स्टार्ट विफ फिस्ट गश्चन अव डे विच प्राइट साथ चॉट कॉट्ट चॉट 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 कनेक्शन में टीजर ट्रांसफॉर्मर और में ट्रांसफॉर्मर के बीच में कितने डिगरी का फेशिफ्ट रहता है यह सवाल है आपका detail में भी देखेंगे, तो 30 degree, 60 degree, 90 degree या 120 degree, तो क्या होगा इसका correct उत्तर, बेटा, good evening, good evening बेटा, चारो, so what is the correct answer, Scott connection, the voltage across the teaser transformer हम लोग किस तरीके से निकालते, देखो, अगर normal, अगर phase की बात करें, तो 360 by number of phase होता है, लेकिन जब Scott connection की बात करते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, उसको 90 degree होता है, क्या होता है बेटा, 90 degree इसका सही उत्तर रहेगा, कि teaser transformer आपका lead करेगा, main transformer से by 90 degree, clear है बेटा, option number C is the correct answer, 30 नहीं, 30 कैसे होगा, 90 degree होगा, okay, 90 degree से phase shift से वो lead करता है, Scott connection का teaser transformer from the main transformer, good afternoon mukund, okay, आगे चलते हैं, next question जल्दी बता हो, for synchronization of alternator, the most suitable method is, for synchronization of alternator, the most suitable method is, number one, lamp method, number two, voltmeter, number two, synchroscope, क्या फिर none of the above, lamp method, voltmeter, भहिया, lamp method, voltmeter नहीं होगा, synchroscope होगा, क्या होगा, synchroscope यहाँ पर correct answer होगा, for the synchronization of alternator, we use the synchroscope, okay बटा, जादा इत्में detail की बात नहीं है, बिलकुल memory based type के ही question नहीं है, अगला बताएंगे, next question, अरे, उल्टा उल्टा बता रहे हो, C is the correct answer, very good, sonal, lumped method भी नहीं होगा, to minimize the harmonics, to minimize the harmonics, harmonics को remove करने के लिए, minimize करने के लिए, the voltage waveform, suitable step is R, क्या होगी, तो देखो, using distributed type of winding, instead of concentric winding, अगर हम distributed winding का use करें, concentric winding की जगे, तो फिर harmonics मेरे minimize होगे, बिलकुल सही बात है, अगला बोल रहा है, using fractional slot winding, यह बिलकुल सही बात है, fractional slot winding से, harmonics आपके कम होते हैं, next बोल रहा है, skewing the pole face, यह भी बिलकुल सही है, तो correct answer क्या है यह आपका, all of the above is the correct answer, अच्छा, मैं एक general सवाल पूछ रहा हूँ, कई लोग बता भी पाएंगे, देखो, कई बार, एक बार interview में question पूछ लिया था, कि what is harmonics, what is harmonics, तो क्या उत्तर हो चकता है इसका, simple सी definition बताजिए, एक बार harmonics की, तो देखो, मेरे पास, यह क्या है, एक sine wave है, चीके बिटा, अब मान लो मैं इसके अंदर कुछ ऐसा analysis करूँ, कुछ चीज put on करूँ, circuitry में कुछ करूँ, कि इसकी जो waveform है, यह ऐसी बन जाए, यह क्या है, sinusoidal, चीके ना, यह क्या है, sinusoidal, यह क्या है, basically non-sinusoidal, क्या कह सकते है, non-sinusoidal, चीक बात है, या फिर यह कह सकते है, सर, हाँ, alternating तो है, परन्तु exact sinusoidal नहीं है, परन्तु exact sinusoidal नहीं है, यह वाला, चीके ना, तो इसके अंदर harmonics होंगे, इसके अंदर क्या होंगे बेटा, harmonics होंगे, clear बात है, okay, तो इसके अंदर क्या होता है, harmonics है, किसी ना किसी प्रकार के distortion का आ जाना किसमे, AC के अंदर, AC के अंदर किसी ना किसी प्रकार के distortion का आ जाना क्या कहलाता है, harmonics आना कहलाता है, clear बात है, okay, अब दो तरीके के harmonics होते है एक तो odd harmonics और एक even harmonics, आपको मुझे बताना है कि कौन सा harmonic dangerous है, कौन सा harmonic प्रभाव अधिक डालता है, odd harmonics या even harmonics, तो देखो, odd harmonics और even harmonics, कौन सा harmonic जादा प्रभाव डालता है मेरे response पे या मेरी voltage की waveform पे, बोले जारा, odd या even, हाँ जी, देखो, जो odd harmonics होते हैं न, यह ज़्यादा dangerous हो सकते हैं या प्रभाव डाल सकते हैं मेरी waveform पे, as compared to the even harmonics, as compared to the even harmonics, जैसे एक even harmonics में हाँ बना रहा हूँ, तो देखो, यह मैंने even harmonics बनाया है, यह मैंने क्या बनाया है, even harmonics, जितना positive उतना negative, overall response क्या हो गया, जीरो हो गया, तो odd harmonics कैसे बनेगा सर, odd harmonics, देखो, यह देखो, third harmonics में बना रहा हूँ, यह मैंने थर्ड हार्मोनिका केस बनाया है जितना positive क्या उतना ही negative है नहीं है इसका मतलब overall आपका response change होगा overall net response आपका change होगा yes or no यहाँ पर जो time period है यह T by 3 हो गया है यह जो time period है यहाँ पर क्या है यह T है तो इसका आधे का यह 1 by 3 हो गया के नहीं हो गया यह 3 हार्मोनिक का component है 3 हार्मोनिक component this is 3 हार्मोनिक component this is 3 हार्मोनिक component clear है all of you here in the chat section yes बेटा good तो एक और चीज में आपको बता दू about the marathon है न तो marathon class आप लोगों की कब है बेटा आप लोगों की marathon है 1 December को 2023 1 December को 2023 की आपकी marathon होने वाली है महा marathon PGCIL diploma training के लिए और यह अंतिम प्रहार उतकर्ष के साथ हम लेकर आये है आप लोगों के लिए जो की दो बज़े से शुरू होगी जी हाँ दोस्तों दो बज़े से आपकी marathon शुरू होने वाली है कौन-कौन उस marathon में होंगे हिमानशु सर भी होंगे हिमानशु सर होंगे या इसका मतलब math और reasoning के जो portion होंगे वो हिमानशु सर देखेंगे बाकी हम केशफ सर रहेंगे कुनाल सर रहेंगे और मैं रहूंगा मेरे को तो आप जानते ही हो ठीक है ना चाल तो हम लोग रहेंगे यहाँ पर marathon class रहेगी I think पूरे 6 गंटे का प्लान रहेगा 6 गंटे की class रहेगी starting time रहेगा करीब-करीब दो बजे class start हो जाएगी exact और करीब-करीब 6 गंटे की class यह रहने वाली है प्रत्य एक subject से question आपके cover होंगे और हम target करने वाले है previous year के जो questions है ना उनको target करने वाले है क्यों कि ते को पिछले साल जैसा question paper आया था अगर काफी जादा हद तक chance है के level वही रहेगा तो उधर से आपको फायदा मिलने वाला है previous year question और कुछ additional question को mix up करके questions लेकर आने वाले है आप लोगों के लिए तो बिल्कुल भूलना मत बता जा रहा हूं मैं कौन सी तारिक को 1 December को 2 बजे यह thumbnail है यहाँ पर यह साही चीजे है और यह आपको मिलने वाला है एक तारिक को अच्छा दो तारिक को भी सेम टाइमिंग रहेगा तीन तारिक को भी सेम टाइमिंग रहेगा और यह सभी teachers आपको classes कराएंगे उस दौरान ठीक है जबटा चलो next question चले next question नहीं मिलोगे चीक कोई बात नहीं बता नहीं तुमने अगला answer बताओ देखो very good Deepak very fast पढ़ाई के तरफ ध्यान दो बाते मत करो machine without commutator providing an AC EMF to the external circuit is called ठीक है समझ गया मैं तुमारी बात है DC generator alternator synchronous motor या transformer बतादो answer क्या है alternator है बही है alternator is the correct answer all of you are correct very good perfect है हाँ जी चलो alternator is the correct answer next चल रहा है अगले caution के अपर अगला सवाल बताओ D नहीं होगा B होगा नो उसका when the air gap is smaller in the induction motor then its magnetizing current reduces अगला है starting torque increases both A and B neither A और B अगले का बताओ है जब air gap आपका कम हो रहा है induction motor में air gap आपका कम हो रहा है induction motor के अंदर छीक है induction motor में जब air gap कम हो रहा है तो क्या होता है magnetizing current आपका reduce होता है magnetizing current आपका reduce होता है next बोल रहा है starting torque increase हो रहा है sir air gap कम होगा तो magnetizing current reduce होगा बिल्कुल सही बात है और starting current क्या करेगा increase करेगा बिल्कुल सही बहुत बढ़िया correct क्या हुआ, option number C is the correct answer, option C both A and B is the correct answer for this case, option number C both A and B is the correct answer for this particular case, very good next, air gap reduces then power factor increases and magnetizing current decreases, perfect and torque increases, air gap reduce, power factor increase and magnetizing current decrease करेगा और torque increase करेगा, बिल्कुल सही बात है, अगला बताईए, which one of the following starter are used in an direct online starter induction motor में कौन से starter का उप्योग करते हैं, option A, direct online starter, star delta starter या auto transformer starter, DOL starter, DOL, चीक है, अच्छा ये तीन, में को पता है कि ये तीनों answer है, लेकिन मुझे आप से ये जानना है, मुझे ये बता दो कि इनके torque की equations क्या होती है, वाला टॉर्क का relation और voltage का relation क्या क्या होता है, star delta starter में as compared to DOL, torque का relation as compared to DOL, ये पूस्ता है exam में, ये बताना ज़रा, chat में बताओ मुझे, कि what is the relation of star, torque of star delta starter in relation with the DOL starter, ये बताईए, ये correct है, all three are correct, auto transformer से भी start होता है, DOL से भी start होता है, direct online starter और star delta से भी start होता है, तो यहाँ पर correct answer क्या हो गया, option number C is the correct answer, clear है, very good, star में 1 by 3, star में 1 by 3 of the total, 1 by 3 of the DOL, clear है, voltage के relation में 1 by root 3 आ जाता है, चीक है न, torque में क्या होता है, 1 by 3, torque में क्या होता है बिटा, 1 by 3, और voltage जब करते है, तो 1 by root 3 होता है, है न, clear है न, yes बिटा, torque is directly proportional to voltage square, इसी तरीके से देखते हैं हम लोग, auto transformer में N वहाँ पर important हो जाता है, कि ratio कितना है, चीक है, very good, तो यहाँ पर correct answer क्या है, option number C is the correct answer यहाँ पर, next, very good, very good, very good, अगला बता ही है, JK Studio, Ninja, Sonal, Ajay, Hemraj, Wipin, Abhishek, very good, सभी लोग बहुत ही बढ़िया, क्या बोल रहा है, which other following motor is used for the household refrigerator, household refrigerator में कौनसी motor use की जाती है, तो correct answer क्या है, single phase induction motor, single phase induction motor का प्रयोग किया जाता है, household refrigerator पर बटा, single phase induction motor का प्रयोग किया जाता है, चै, camecho, sir, मैं बढ़िया हूँ, तुम कैसे हो, ठीक है, अगला बताओ, अच्छा है, इसमें बहुत सारी ऐसी, अलग-अलग motors दे रखिए, इसमें बताया तो, यह जो DC shunt motor है, इसका प्रयोग कहा पर किया जाता है, constant speed की drive में, constant speed, constant speed की जहाँ पर requirement होती है, तो DC shunt motor को, use किया जाता है, series, DC series motor को, कहा पर use किया जाता है, बेटा, DC series motor को, कहा पर use करते हैं, बेटा, बताओ जारा, DC shunt, shunt का क्या हो गया, conveyor belts में, conveyor belts में, use करते हैं, अच्छा हाँ, proper speed control, जहाँ पर requirement हो, proper speed control, तो हम DC shunt motor का करते हैं, अगला बताओ, DC series motor को कहा पर use करते हैं, cumulative compound motor को कहा पर use करते हैं, cumulative compound motor को कहा पर use करते हैं, next, हाँ, यह आगे traction में, traction में use करते हैं किसको, यहाँ पर use करते हैं, यहाँ यहाँ पर न, क्या होता है, traction में जब use कर रहे हैं, तो यह high starting torque हमको provide कर आता है, high starting torque हमको provide कर आता है, cumulative compound, lift and elevators, lift and elevator, lift और elevators में हम लोग use करते हैं, चीक है न, clear, चीक है, पता है न यह चीज, cranes, यही आगया crane, crane hoist, क्या use करते हैं, DC series use करते हैं, universal motor को कहाँ पर use करते हैं, reluctance motor को, universal motor, reluctance motor, और कौन सी रह गई, shaded pole motor, shaded pole motor, hysteresis motor, hysteresis motor, इनको कहाँ पर use करते हैं बताओ, हाँ, very good, mukund, universal use कर रहे हैं वैटा, mixer में, mixer grinder, universal use कर रहे हैं, mixer में, reluctance use करते हैं, signaling और timing devices में, signaling and timing devices में, shaded pole, toys, hairdryer, shaded pole, toys, hairdryer, और hystress is tape recorder, hystress is tape recorder, अच्छा, ऐसी कौन सी motor है, जिसकी direction of rotation को, हम opposite नहीं कर सकते, क्या ऐसी कोई motor है, जिसकी direction of rotation को, हम, उल्टा नहीं कर सकते, बताओ, जि हाँ, shaded pole, एक ऐसी motor दिखती है, जिसकी direction of rotation को, हम, उल्टा नहीं कर सकते, बेटा, clear है, shaded pole को, direction of rotation को, नहीं कर सकते, हाँ, एक और आगे, देखो, यह बहुत अच्छा बताया, दीपक, बहुत बढ़िया, repulsion, repulsion, कहाँ पर यूज़ करते है, trains में ही यूज़ करते है, trains में ही यूज़ करते है, क्योंकि, high starting torque की रिपल्शन भी प्रोवाइड कराता है, ठीक है बेटा, ओके, तो I think, यह काफी अच्छी सी, हमने आप एनलेसिस किया है, बहुत important है, मेरे इसाब से इन में से caution बनना चाहिए, क्योंकि यह चीज़ पूचता है वो, ओके बेटा, चलिए, next question, अगला बताईए, यह यूनिवर्सल डिलिंग मशीन के बिखाएगा है, पर यूनिवर्सल का बहतर example आपका क्या है, आपका यह है, mixer ही है, अच्छिए एक और बताऊ क्या, एक और इसमें एक और याद आगया मेरें, अच्छा fan में कौन से यूसज़ करते हैं, आपके सर के ऊपर जो fan है, देहों गूम रहे कांगे, fan है ना, उसमें कौन से यूस़करते हैं, fan, fan में कौन से यूस़करते हैं, सिंपल है, फैन में, ये बताओ फैन और बताओ कि इलेक्ट्रिक विकल, इलेक्ट्रिक विकल में तो टायर होता है न, वो कौन सा यूज़ करते हैं, फैन में आ गया, पर्मानेंट कैपिसिटर, फैन में आ गया, पर्मानेंट कैपिसिटर, चीके बेटा, फैन में क्या आ गया, पर्मानेंट कैपिसिटर, आजकल अभी cricket match चल रहा था न तो उसके बीच में एक पंखे का advertisement आ रहा था वो बता रहे थे कि पंखा भी BLDC का use कर रहे है BLDC का full firm क्या होता है brushless DC motor brushless DC motor BLDC ठीक है न electric vehicle में mostly जो पहले use करते थे electric vehicle में वो use करते थे DC shunt लेकिन अब use करते हैं BLDC तो अब use करते हैं BLDC ठीक है न पंखे में भी कई सारे ऐसी आ गए हैं कि वो fan में थोड़े महंगे fan है वो BLDC motor वाले use करते हैं पंखे में भी आ चुके है ठीक है न नॉइज नहीं होती उस पंखे में ठीक है वेटा एक differential compound बोल रहे थे बिल्कुल सही है welding के लिए use करते हैं welding परपस करते हैं ठीक है differential compound वहाँ पर use होगा ओके एसी कौन सी motor है जिसमें rotor नहीं है जिसमें rotor teeth नहीं नहीं है,, rotor नहीं रोटर तो हैं, rotor teeth नहीं होते है एसी कौन सी motor है जिसमें rotor teeth नहीं है hysteresis motor में, rotor teeth नहीं होते है है नो, अच्छा, ऐसी कॉंसी मोटर है, जो एक्जेक्स, नीचे में, ऐसी कॉंसी मोटर है, जो एक्जेक्स, सिमिलर है, DC सिरी's मोटर से, युनिवर्सल मोटर, अच्छा अगला सवाल हिस्ट्रेसिस सिंक्रोनस है क्या असिंक्रोनस है हिस्ट्रेसिस मोटर सिंक्रोनस है क्या असिंक्रोनस है हिस्ट्रेसिस मोटर सिंक्रोनस मोटर है या असिंक्रोनस है सिंक्रोनस है सिंक्रोनस स्पीड से मूव करती है स्लिप की वैल्यू जीरो हो जाती है हिस्ट्रेशिस में, ओके बिटा, येस, पर्फेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं, चलें आगे, लेके प्रभू का नाम, चलते हैं आगे की तरफ, चलो बहुत बढ़ी हैं, सभी लोग मुझे लगता है काफी अच्छे से रिवीजन हो गया होगा, आपके सारे के सारे कॉंसेप्ट्स का, आगे चलते हैं अगले कॉश्चिन के उपड़, मैं बता दूँ, वापस से बता जेता हूँ, आप लोगों ने पहले तो ध्यान दिया नहीं, मेरथन क्लास कब है, एक तारीक को है, कितने बज़े है, दो बज़े है, ठीक है, कितने दिन चलेगी, तीन दिन चलेगी, एक, दो, तीन, ठीक है ना, DC motor takes large value of current at a time of starting due to, yes, very easy, absence of back EMF, उस समय पे, starting के समय में, back EMF नहीं होता है, इसी वज़े से, आपकी जो DC motor है, इसकी starting torque जादा होता है, एक, दो, तीन को, कौन से दिन है आपका मेरथन, एक, दो, तीन, एक तारीक, दो तारीक, तीन तारीक, एक तारीक को दो बज़े, क्लियर है, एक तारीक को दो बज़े, ओकी, चल, बता दिया सबको, information मिल गई, अगला बताईए, निकल मेरा ही class लगेगा, मैं ही हूँ, मुझे ही जहलना पड़ेगा तुमको, चन्दन, क्या करूँ, आंसर बताओ देखो, युनिवर्सल मोटर कैन वर्क अन बोथ एसी और डीसी, सही लग रहा है मेरको तो, ठीक है न, नेक्स, उनिवर्सल मोटर is used for the purpose where speed control and high value of speed are necessary, बिलकुल सही बात है, पर्फेक्ट, तो बोथ और बोथ आर दा करेक्ट स्टेटमेंट बता, तो देरफोर B is the correct answer, B is the correct answer, कितनी speed होती है, 20,000 rpm, बिलकुल सही, 20,000 rpm तक speed पहुँच जाती है, इसकी, clear है वेटा, आगे चलते हैं, अगला सवाल बताओ, ये बिलकुल copy book question है, ये same question कई जगे पूछा गया था, इसलिए लेके आयो मैं, 57.7 percent, VV Scott connection भी कहते, बिलके सको, क्या कहते, Scott connection की साइधा से, 3 phase से, 2 phase में हम चले जाते हैं, 3 phase to 2 phase, transfer हम लोग करते हैं, कितना बिटा, 3 phase से 2 phase में हम लोग transfer करते हैं, Scott connection, ओके, अच्छा ये तो मैं बता चुका हूँ, अब लोग को पहले ही, एक तारीक को 2 बजे, चार लोग आएंगे, वो चार लोग थे, बिलकुल, पूरा महा मेरतन कराया उन्होंने, अंतिम प्रहार उतकर्ष के साथ, अगला सवाल, नहीं, 57.7 रहता है पेटा, ओपन डेल्टा, सही बोल रहा है, बिलकुल, बहुत ही बड़ी है, दीपक, load carried 57.7 percentage, and if full load is maintained, then overloaded by 73.3 percentage, for the parallel connection of three-phase transformers, parallel connection of three-phase transformer के लिए, which of the following connection is not applicable, इन में से कौन सा connection applicable नहीं होता है, तो कौन सा नहीं होगा, star, star, नहीं होगा, ठीक है, and उस ताइम, अच्छा, दूसरी बात बोल रहा है, ठीक है, star, star is the correct answer, star, star is the correct answer, option C, maximum student C बोल रहा है, सही भी है, अगला बताईए, यह तो आसान है, if an autotransformer having transformation ratio equal to 0.6, if an autotransformer has a transformation ratio equal to 0.6 is supplying a load of 8 kilowatt, then its power transferred from the primary to secondary is given by, then the power transferred from primary to secondary is given by, 1 minus 0.6 multiplied by total load, 1 minus 0.6 multiplied by total load, तो कितना हो गया, 8 kilowatt multiplied by 0.4, कितना रहे गया, 3.2, 3.2 kilowatt is the correct answer, 3.2 kilowatt is the correct answer, अज़ा मुझे एक बात बताओ, सोच के, जब हम autotransformer की बात करते हैं, तो autotransformer में, दो तरीके से power transfer की जाती है, power transfer conductively, and power transfer inductively, ओके बटा, तो power transfer conductively ज़ादा होगी, या inductively, यह बताओ मुझे, power transfer conductively ज़ादा होगी, या फिर power transfer inductively, conductively मतलब direct connection है, तो इसका मतलब जो direct connection है, उससे हम ज़ादा power को transfer कर सकते हैं, तो हमेशा जब हम autotransformer देखते हैं, तो power transfer conductively अधिग होती है, as compared to power transfer inductively, ओके बता, तो यहाँ पर यह जो power transfer हुई है, यह conductive है या inductive है, यह inductive है, यह क्या है, inductive power transfer, अगर मैं conductive power transfer निकालना चाहूँ, तो वो कैसे निकालूँगा, वो simple हो गया, 0.6 multiplied by 8, कितना हो गया, 4.8 kilowatt, yes बिटा, clear, अच्छा, इसको ऐसे और समझो, इसको ऐसे और समझो, कि अगर मैं, auto transfer, normal transformer को auto transformer में convert कर रहा हूँ, तो KVA rating increase करेगी, decrease करेगी, simple सा question है, बताओ ज़रा, hello young man, ओहो हो, यंग लग रहा हूँगे मैं, मुझे देखके, मेरी उम्र का पता लगा रहा, बहुत मुश्किल है, चलो, answer दो, मजाग करते हैं बताओ, बच्चे, answer बताओ, question क्या है, कि आपकी system में power transfer हो रही है, तो total KVA rating increase करेगी, के decrease करेगी, क्यूंकि overall power transfer आपकी जाधा हो चुकी है, क्यूंकि overall power transfer आपकी बेटा, क्या हो चुकी है, जाधा हो चुकी है, clear है कि नहीं, yes बेटा, पक्की बात है, बहुत अच्छी बात, so this is the few points regarding the auto transformer, आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है न, चलो, अच्छा, इसमें एक और चीज़ थी, क्या बता है, चलो, कोई नहीं, आगे देखेंगे, जो भी point आएगा देखते रहेंगे, next बताओ, starting torque and power factor of a shaded pole, देखो, shaded pole ऐसी motor होती है, कि starting torque कम होता है, low starting torque होता है, और power factor भी कम होता है, low power factor के लिए, तो low power factor और low starting torque, बोथ हर lows, ओके, low power factor और low starting torque, चीक है बेटा, clear है, shaded pole, for satisfactory parallel operation of the circulating current, should not exceed what, satisfactory parallel operation करने के लिए, जो आपकी जो circulating current होता है, यह किस से अधिक नहीं होना चाहिए, बहुत ही बड़ी है, दीपक, बहुत ही बड़िया, 50 percentage of normal rated current, 5 percentage of normal rated current, 10 percentage of normal rated current, या 25 percentage of normal rated current, 25 percent कैसे हो गया रवी, 25 percent बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है न, 5-10 बोलते तो समझ में भी आता, circulating current नहीं होना चाहिए, अग्फिर कम होना चाहिए, तो क्या होगा correct answer यहाँ पर, 5 percentage of normal rated current, 5 percentage of normal rated current is the correct answer, clear है, yes, all of you, बिलकुल, next question, subject change, क्योंकि, examination में एक ही subject से तो question आएंगे नहीं, तो इत्ती देर से हम machine machine खेल रहे थे, अब हम PEPE खेलेंगे, ठीक है बाटा, the anode current through the conducting SCR is 12 ampere, if the gate current is made 1 third, then what will be the anode current, anode current through the conducting SCR is 12 ampere, if the gate current is made 1 third, अगर gate current 1 बटे 3 हो गया है, तो फिर मेरा anode current कितना रहेगा, हाँ, इतनी देर से सभी के सभी जोरदार, सही पे सही उत्तर लगाए जा रहे थे, अब देखो, पहली नजर में तो फसाई लिया था तुमको, चलो, बताते हैं answer, सुनो यहाँ पर, मेरी वाद सुनो सभी लोग आ रहे, भाईया सब गलत दे रहे हो, रुको, ऐसा मत करो, इधर, very good, रवी, बहुत बढ़िया, आप देखो मेरी बात सुनो, जब हम बात करते हैं, SCR की, तो SCR एक ऐसा डिवाइस होता है, जब SCR एक ऐसा डिवाइस होता है, जो की current फ्लो करवाता है, लेकिन, सिर्फ turn on के समय पे, gate की requirement होती है, अगर फिर gate current को आप 0 ही क्यों न कर दो, वहाँ, सेम ही current को फ्लो करवाता रहेगा, इसका मतलब, 12 ampire flow होता रहेगा, तो gate का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, किस पे gate current का, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, मेरे anode current पे, जब वो एक बार on हो गया, बात समझ में आई के नहीं आई, जब on करते समय, उसको latching current के उपपर लेके जाऊंगा, तब वो on हो जाएगा, ठीक है ना, तो ये बात समझने की है, तो अगर one third कर भी दो गये, तो अभी कुस्तन कुस्तन current रहेगा ही, वो उसको off करने की requirement, off नहीं कर पाएगा gate उसको, clear बात है, तो correct answer क्या हो गया यहाँ पर, option number D is the correct answer बेटा, option number D is the correct answer, बहुत ही बड़ी है, चलो, आगे चलो, next question, ऐसा कौन सा power electronic का device है, जिसका turn off gain poor है, ऐसा कौन सा power electronics का device है, जिसका turn off gain poor है, poor turn off gain, बताओ, symmetrical thyristor, conventional thyristor, power bipolar junction transistor, power BJT, या फिर last option है, GTO, gate turn off, यह थोड़ा सा फसा सकता है question आपको, देखो, turn off gain poor मतलब, कि, जब हम उसको turn off कर रहे हैं, तो हमको, जाधा additional, क्या कहते हैं, हमको जाधा, कोशिश करनी पड़ रही है, या फिर, हमने gate के थूँ यह ऐसा कुछ system लगाया, कि वो, उदर turn off gain, खराब मिल रहे हैं मेरे को, वो होता है बेटा, जी टी ओ में, किस में बेटा, जी टी ओ, gate turn off में, ठीक है बेटा, gate turn off, is the correct answer यहाँ पर, ओके, option number D, बाकी लोग गलत दे रहे हो, मुझे पता है, power BJT का कैसे turn off gain poor होगा, on or off, fully controlled device है, on or off, एक signal से हो जाएगा, यहाँ पर मुझे, जो signal लगा रहा हूँ, वहाँ पर मुझे, heavy current, provide कराना पड़ेगा, heavy negative current, इसलिए turn off gain poor होता है, ओके बेटा, GTO में, gate turn off कहते हैं इसको, ठीक है, देखो जब thyristor बन गया था न, तो उसके बाद में, बहुत समस्या आई हमको, क्यों, क्योंकि thyristor को तो बना लिया, लेकिन जब मैं thyristor को DC input के लिए use करता हूँ, जब मैं thyristor को DC inputs के लिए use करता हूँ, तो मुझे एक भारी भरकम commutation circuit लगाना पड़ता था, भारी भरकम commutation circuit से होता क्या था, मेरा जो पूरा का पूरा system था, वो बलकी बन जाता था, बलकी मतलब भारी भरकम, ठीक है न, तो इसलिए हमने बोला कि कोई ऐसा device हो, जो की gate signal से ही turn off भी हो जाए, तो हमने बनाया ये, GTO, it is part of thyristor family, it is part of thyristor family, ये कर तो देता था turn off, लेकिन इसका gain पूर था, इसका मतलब losses जादा थे, चीक है पीटा, ओके, अच्छा एक और ऐसे सवाल है, एक नाम सुना होगा, UJT, नाम सुना है, Uni Junction Transistor, मेरा सवाल ये है, कि UJT is part of thyristor family और transistor family, UJT is part of thyristor family और transistor family, हाँ, बहुत अच्छा है दीपक, UJT is used for triggering, बिल्कुल सही है, UJT is part of thyristor family और transistor family, अब देखो, मैं तुम्हें बताता हो, दो परिवार है, चीक है, एक है, कपूर खांदान, कपूर खांदान में कौन है, थारिस्टर family, चीक है ना, राज कपूर, जैसे, अपना SCR, GTO, TRIAC, चीक है, दूसरा बच्चन परिवार, transistor family, बच्चन परिवार में कौन है, अमिता बच्चन जी, बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर, उसके बाद, मॉस्फेट, और उसके बाद, IGBT, यह आ गया, अब एक आ जाता है, यह बिचारा, इसके नाम में क्या लिखा है, transistor, नाम में है transistor, परंतु है किसका पार्ट, थारिस्टर family का, clear है, उल्टा है, इस बात का ध्यान रखना, UJT, ठीक है बटा, अब जो UJT होता है, मैं जल्दी-जल्दी सी समझा रहा हूँ, यहाँ पर सब लोग ध्यान देना, यह जो screenshot ले लेना, इसका मैं बहुत अच्छे से बताऊंगा, इसको, इसमें heavily doped, P region होता है, इसका diagram कुछ इस तरीके का होता है, अबटा, बेस1, बेस2, heavily doped P region होता है, इसके अंदर, this is a caution in the examination, this is a caution in the examination, ओक बटा, heavily doped P region, this is a caution in the examination, ओके, next एक question पूछा गया कि इसमें एक response होता है जिसे कहते है negative resistance response एक negative resistance response इसके अंदर होता है negative resistance response मतलब अगर current increase कर रहे है तो voltage decrease होगी वो इस तरीके से बनता है यह जो region है यह negative region है negative resistance region यह होता है peak point यह होता है valley point peak point और valley point के बीच में होता है negative resistance region clear यह भी एक question था ठीके यह negative resistance region और कौन से device में पाया जाता है tunnel diode में tunnel diode में भी पाया जाता है यह negative resistance region इसके लिए कुछ और बता दो सर इतना दो बता ही चुके हो अब देखो अगर इस पे में supply ना लगाओ इस पे में supply ना लगाओ तो basically यह high resistance दिखाएगा कहाँ पे B1 B2 पे B1 B2 पे high resistance शो करेगा अगर इस पे में supply ना लगाओ तो यह भी एक caution था examination का है के नहीं क्लियर है यस बिटा हाँ जी चलिए यह हो गया अगला वात आई है यह देखो यह वाला देखो circuit turn off time of SCR is defined as the time taken by the SCR to turn off time taken by the SCR to turn off time for which SCR is reversed biased by the commutation circuit time required by the SCR to become 0 for which the SCR is reversed biased to reduce the current below the holding current यह पे दो option है जो कि आपके answer हो सकते है जितना मुझे लगता है परन्तु उन में से भी एक सही है अरे नहीं देखो से access charges उसको नीचे की तरफ लेके जाएंगे अब यह क्या होता है यह time है यह time है यह time है ठीके ना यह time है क्योंकि वह अलग लेवल का है उसमें तुमारे काम का नहीं था अब बेसिकली यह TQ time कौन सा है जब सभी access charge carrier remove हो अब अब टी आरर क्या होता है वह time जिसमें access charge carrier remove हो आउटर रीजन से मतलब यह और यह आउटर रीजन से अगर access charge carrier remove हो वह कौन सा होता है TRR होता है और TGR कौन सा होता है जब access charge carrier remove हो inner region से यह inner region है यह outer region है यह outer region है यह outer region है clear बात है कि नहीं all of you yes तो TRR TGR समझ में आया TQ समझ में आया कि सभी access charge carrier remove हो अच्छा इसके बाद अब यहाँ पर आ जाओ इधर circuit turn off time क्या है यह वो time है जो किसी additional circuit के द्वारा लगाया गया है ताकि आपका जो current है सभी access charge के दियर remove हो जाए ओके अब यहाँ पर दो option ऐसे है जो बिल्कुल मेरे को सही लग रहे है कौन कौन सा option number B for which the SCR is reversed biased by the commutation circuit बिल्कुल सही लग रहा है अगला बोल रहा है for which the SCR is reversed biased to reduce its current below the holding current मतलब कहने का मतलब उसको बंद कराने के लिए तो यहाँ पर B और D दोनों सही है जादा appropriate answer आप मेरे से पूछोगे तो मुझे लगता है B जादा appropriate है क्योंकि यहाँ पर circuit turn off time की बात हो रही है और यहाँ पर साफ तोर पर लिखा गया है कि commutation circuit दोरा यह किया जाता है वैसे तो इधर भी करी रहे किसने किस तरीके से लेकि यहाँ पर specify करा आवा है तो B जादा specific answer है बताओ clear है तो अरे बोलो तो कुछ तो बोलो हाँ जी जादा specific और जादा सही क्या है B है Snubber circuit used in the power electronic क्यों use करते है बताओ जरा क्पुर्क रønen प्सक्राद तो कुछ प्सक्रादा करते है तु रिडियूज हाई डीवी बाई डीटी हाई डीवी बाई डीटी यो कम करने के लिए स्नबर सर्कृट का प्रेयोग करा जाता है अब मुझे एक बात बताओ अरे सी नहीं होगा स्नबर सर्कृट होता क्या है स्नबर सर्कृट होता क्या है आर और सी का कनेक्शन होता है क्योंकि आर सी स्नबर सर्कृट इसको कहते है आर और सी का कनेक्शन होता है वेटा और ये मेरे सी आर के साथ पैरलल में लगाए जाते है मतलब ये सी आर है तो ऐसे लगाएंगे वेटा R और C का connection होता है ये मेरे SCR के साथ parallel में इस तरीके से लगाए जाते है ठीक है मुझे एक बाद बताओ over current protection के लिए क्या लगाते है over current protection के लिए over current protection में क्या लगाते है R और C का parallel connection नहीं होता R और C एक दूसरे के साथ series में है लेकिन parallel में लगता है device के साथ so null, देखना ठीक है बटा over current protection को कैसे use खतम करते है circuit breaker या फिर fuse over voltage protection को कैसे खतम करते है over voltage protection को कैसे खतम करते है वेटा variable register लगाते है जिसको बोलते है varister variable register जिससे बोलते है varister dv by dt protection के लिए क्या करते है वेटा आ गया है rc snubber next diy dt के लिए क्या करते है वेटा diy dt के लिए क्या करते है वेटा कोई बात नहीं कोई बात नहीं ठीक है diy dt के लिए inductor लगाते है ज़र in series with device यह circuit breaker series में लगा है यह varister parallel में लगा है series में लगा है parallel में लगा है ओके बेटा thermal protection के लिए क्या लगाते है बेटा sink का प्रयोग करते है sink कौन सा material से बना होता है aluminium material का बना होता है sink कौन से material का बना होता है aluminium material का बना होता है gate over current के लिए क्या करते है gate over current के लिए क्या करते है बेटा gate over current gate over current के लिए limiting resistor लगाते हैं limiting resistor लगाते है gate circuit के series में gate circuit के series में sir इस subject में मुझे बहुत confusion होता है एक खेमिंदर सर नाम से हैं वो यही subject पढ़ाते हैं बड़ा अच्छा पढ़ाते हैं अलग अलग जगे पढ़ाया है सर ने तो उतकर्ष की class में उनकी class देख लेना यह subject clear हो जाएगा ठीक है ज़्यादा तारीफ कर दीना चलो कोई बात नहीं सुन लो इदर gate over voltage gate over voltage क्या होता है zener diode noise noise remove करने के लिए हम capacitor लगाते हैं लेकिन capacitor की discharging complete करने के लिए capacitor की discharging complete करने के लिए इसमें R भी लगाया जाता है resistance भी लगाया जाता है एक छोटा सा ठीक है बेटा so this is the entire protection of SCR आप लोगों के लिए अच्छा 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 तुम हो गया मैं समझ गया कौन हो तूं अच्छीपकुमार चलो टीक है बेटा चलो एंड करते इसको तो आज की क्लास में इतना ही कल भी क्लास होगी और परसो हम लोग मेरतफन लेकर आएंगे मैं बता दूं आप लोगों को तोडि सी और बाते कांग गई रुको अरे रुको, हाँ, अरे भाईया सुनो, इधर, अभी जाना मत रहे, सुन जाओ, आप लोग क्या इसको स्कैन करके, हमारे वाटसेप उतकर्ष के ओफिशल वाटसेप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, तो भाईया बहुत अच्छे चीज़े आती है वापे, देख लेना, ठीके ये आपकी क्लास करेंगे, ठीके बटा, और अंतिम प्रहार उतकर्ष के साथ, PGCIL के डिपलोमा ट्रेनी के एग्जामिनेशन के लिए मामेरतन आपकी हो रही है, इसको भी नोट कर लेना, एक तारीक को दो बज़े आ जाना, नॉन टेक भी कराएंगे और टेक्निकल भी ये नोट से आपकी हो प्रहाद हो एला, कि असा पिले आपकी हो रहाँ स्वा激ावान का विए मामेरतन के लिए आपकी हो बज़े हो तारीक के लिए दो साथ लएकी हो जाएंगे हो जापकी हो।